तो स्टुडेंट आपके लेके आया हूँ आज की ताजी ख़बर यह ताजी ख़बर क्या है सर बहुत इंपॉर्टन ख़बर लेके आया हूँ आपके लिए आपको अच्छे मार्स की तरभी ले जा सकते हैं और खराब मार्स की तरह डिसाइड आपको करना है और मुझे बताना है यह पैटरन आपके लिए अच्छा किया गया है या अच्छा नहीं किया गया है तो सबसे पहला पदला आप के लिए लेकिया रहा हूँ, नमबर आप कुश्चन गम कर दिये जाएंगे इस बार पेपर में जो आप देख रहे थे, सभी पेपर में नमबर आप कुश्चन बहुत ज्यादा होते थे इस बार CBC ने आपको खुस करने के लिए, आपको खुस खुस रहने के लिए number of question paper में कम किये तो सबसे पहला बदला आपके पास यह आया कि paper pattern में number of question कम कर दिया जाए ताकि आप रहें बिलकुल stress free second बदला जो long question था long question को आप कम कर दिया गया है number of long question जो आप ज़्यादा देख रहें आप कम आएगा और उसके जगह में short questions ज़्यादा आएगे ताकि खास करके major subject की मैं बात बता रहा हूँ जैसे physics है, chemistry है, आपके पास math है यह सब में short questions ज़्यादा आएगे और आपके major question जो आपके long questions में उसको कम कर दिये जाएंगे तो इसका भी आपको advantage मिलेगा क्योंकि long question में आपके number कटने के chance होते है short question में number आपका sure बनता है तो एक बहुत अच्छी खुसकबरी आपके पर लिका आया है और बदलाओ number 3 बदलाओ number 3 अगर आप math के student हैं अगर आपके पास math subject है तो आपके चेहरे पर एक खुसी आने वाली है क्योंकि math में last year आपने देखा था 19 question थे और इस साल math में अब रहेंगे सिर्फ 12 question मतलब 7 question सीधा घटा दिया गया है ऐसा नहीं है कि मैं चंदरासर हूँ इसलिए बोल रहा हूँ ये times of India के अख़बार के जो ख़वाले से ख़वर मिली है मैं उसको आपको बता रहा हूँ बहुत important news ध्यान टखिएगा तीसरा बदलाव मेंने बोला math में कितने question 19 थे पिछले बार लेकिन इस बार आएंगे question केवाल 12 बदलाव नमबर 4 चार बदलाव मतलब internal option अब बढ़ा दिये जाएंगे आप सोचोगे सर क्या internal option बढ़ा दिये जाएंगे मैं आपको बता रहा हूँ क्या होगा पहले क्या होता था जैसे question number आप 3 करते थे तो 3 का question होता था फिर और होता था गया तो internal choice आपके बढ़ा दिये गए और आपके पास लेके आ रहा हूँ बहुत important बहुत important breaking news कि एक बार जो है आप पहली बार आपको ऐसा देखने को मिलेगा CBSC board में भी पांच वाँच जो दिखेगा कि first time fill in the blanks को question दिखाई देंगे चाहे वो 10th हो चाहे वो 12th हो दोनों board के लिए बता रहा हूँ है first time fill in the blanks first time आपको दिखाई देगा true and false बहुत सालों पहले आता था ये सा option ये दुबारा pattern आपके पास बहुतरीन pattern आ रहा है आपके पास fill in the blanks होगा आपके पास one word का answer लिखने का होगा बिल्कुल one word का answer आपको कोई reaction देगा बूलेगा कौन सा है name बताओ इसका एक word का answer लिखने को इसा question पहली पर आपको देखने को मिलेगा CBC के pattern में और चटा बदला जो आपके पास दिखेगा बहुत बड़ा बदला आपके पास जो दिखने जा रहा है वो दिखने जा रहा है कि number of objective question जो है कम से कम 25% तो objective होंगे ही होंगे लेकिन ये जरूरी नहीं कि केवल हर सब्जेक्ट में 25% हो CBC ने जारी किया हुआ कि 25% से लेकर 90% तक भी objective हो सकते है तो ये 6 बड़े बदलाव जो CBC ने किया है आपके लिए आप लोग कमर कश लिजे और तयार हो जाएए और चेहरे पर थोड़ा सा खुसी लाइए क्योंकि ये मुस्कुरहट आपको अच्छे मार्स के तरव लेके जाएगा और अगर आपको किसी भी तरह का कोई confusion लगता हो तो प्लीज आप लोग comment box में comment करके बताएगा और CBS के द्वारा निकले वे CBS के द्वारा आये वे latest update को ध्यान में रहने के लिए latest update को जानने के लिए हमारे channel को जरूर subscribe करके रखिएगा जैसे अभी pattern जारी होगा कि किस में कितना number होगा किस में क्या subject में क्या question होगा किस section में जैसे pattern अभी CBSC जारी करेगा मैं आपको तुरंत अगला वीडियो बना के दूँगा तो channel को subscribe करके रखिएगा और bell icon को जरू click कर लिजेगा ताकि मेरे हरे एक आने वाले वीडियो का notification आपको मिलता रहे Thank you so much for watching my this video